ओम नमः सिद्धेभ्यः। जय बोलिए त्रिकालवर्ती त्रैलोक पूज विश्वाराध्य पंच परमेष्ठी भगवान की, अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवान की, देवादिदेव विश्व प्रभु वर्तमान जिन शासन नायक श्री वर्धमान महावीर भगवान की, परम पूज्य चारित्र चक्रवर्ती आचार्य श्री शांति सागर जी मुनि महाराज की, परम पूज्य भारत गौरव आचार्य श्री देशभूषण जी मुनि महाराज की, परम पूज्य सिद्धांत चक्रवर्ती श्वेत पिच्छाचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद जी मुनि महाराज की, अहिंसामय विश्व धर्म की। धर्म स्नेही सत श्रद्धालु यहाँ पर उपस्थित आप सभी भव्यवर पुंडरीक पुण्यात्मा महानुभाव, परीक्षा दिए बिना कोई भी व्यक्ति सम्यक प्रमाण को प्राप्त नहीं कर पाता। जो व्यक्ति जितनी छोटी परीक्षा देता है उसको उतना छोटा प्रमाण पत्र मिलता है। जो जितनी बड़ी परीक्षा देने के लिए तैयार रहता है, परीक्षा में सफल हो जाता है, तो वह उतने बड़े प्रमाण पत्र को प्राप्त कर लेता है। परीक्षा के बिना प्रमाण पत्र नहीं मिलते। यदि बिना परीक्षा दिए जहाँ प्रमाण पत्र मिल जाते हैं, उन प्रमाण पत्रों की विशेष मूल्यवत्ता नहीं होती। वे केवल कागज़ के टुकड़े की तरह से हैं। यदि कोई व्यक्ति प्रमाणित कर दे तो ये सिद्ध होगा कि बिना परीक्षा के जिसने किसी को प्रमाणित किया है वह स्वयं में ही प्रमाणित नहीं है। प्रमाण अपने आप में वह होता है जो सर्वमान्य हो, जिसमें प्रामाणिकता हो। जिसमें प्रामाणिकता नहीं होती है वह प्रमाण नहीं कहलाता। एक विद्यार्थी छोटी कक्षा में पढ़ता है, छोटी परीक्षा देता है, अच्छे नंबर से पास होता है, उसे प्रमाण पत्र मिल जाता है कि अमुक कक्षा में उसने अच्छे अंक प्राप्त किए, उत्तीर्णता प्राप्त की और उसे उस बात का प्रमाण पत्र मिल जाता। स्कूल से प्रमाणित किया जाता है कि अमुक छात्र इस प्रकार इसमें उत्तीर्ण हुआ, प्रथम स्थान, द्वितीय, तृतीय स्थान प्राप्त किया। किंतु वह परीक्षा न दे तब प्रमाण पत्र उसे न मिलेगा। यदि कोई दे देता है तब उसका जीवन ही बर्बाद होगा।
बिना परीक्षा के जब प्रमाण पत्र दिए जाते हैं तब विद्यार्थियों का जीवन बर्बाद होता है, उनकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ की जाती है। पुष्प और फल जब धूप को सहन करते हैं तब पुष्पों में पराग आता है, गंध आती है, फलों में मिठास आती है। मिट्टी के बर्तन जब अग्नि परीक्षा देते हैं तब ये परिपक्व हो जाते हैं, फिर उन्हें पानी में डाल दो तो वे गलते नहीं, घुलते नहीं, टूटते नहीं, फूटते नहीं। यदि बिना अग्नि परीक्षा के अग्नि में संतप्त किए बिना मिट्टी के बर्तनों को यदि पानी के समीप भी रख दें तब मिट्टी पिघलने लगती है और वे पुनः ध्वस्त हो जाते हैं, खंडित हो जाते हैं, भग्न हो जाते हैं, वह पुनः मिट्टी ही रह जाती है। हमारा और आपका जीवन भी जब तक अग्नि परीक्षा के लिए समर्पित नहीं होगा तब तक मान के चलना चाहिए वह मृत पिंड से ज़्यादा नहीं है। किसी कुंभकार ने कलश एक बनाया या सौ या हजार, कोई फर्क नहीं पड़ता है। यदि उन्हें अग्नि में संतप्त नहीं किया है, उन कलशों ने अग्नि परीक्षा नहीं दी है, तब एक बारिश में वे सभी कलश ध्वस्त होकर के पुनः मिट्टी के रूप में आ जाएंगे। इसी प्रकार जीवन में यदि हमने कहीं कोई प्रतिकूलता का सामना नहीं किया है, कहीं संघर्ष का सामना नहीं किया है, तब ये समझना चाहिए कि हम भी जीवन में कोई बहुत बड़ी उपलब्धि को प्राप्त नहीं कर सकते। एक बात ध्यान रखना, इतिहास बनाने वाले व्यक्ति कभी इम्तहान देने से डरते नहीं हैं। जो इम्तहान देने से डरते हैं वे कभी इतिहास बनाते नहीं हैं। परीक्षा जितनी ज़्यादा कड़क होती है, परीक्षा देने वाले विद्यार्थी का उत्साह उतना ज़्यादा बढ़ करके होता है। परीक्षा यदि कहीं रहम करके कहीं परीक्षा को और शिथिल कर दिया जाए तब विद्यार्थी का जीवन बर्बाद होता चला जाएगा, वह ऊंचाई को छू नहीं सकेगा। एक विशेषज्ञ ने एक प्रकार का प्रयोग किया और 40 कोकून मंगाए। कोकून में से तितली निकल रही है और वह तितलियां संघर्ष का सामना कर रही हैं। ऐसा लगता है कि कोकून से निकलते समय मृत्यु को प्राप्त न हो जाएं। कक्षा में बैठे सभी विद्यार्थी तितलियों के संघर्ष को देख रहे हैं और तितलियां कोकून को तोड़ करके निकलती जा रही हैं, उस कक्ष में, उस हॉल में उड़ रही हैं। एक बालक उस कक्षा में बड़ा संवेदनशील था। उस बालक ने तितलियों के संघर्ष को देखा, उसे दया आ गई। उस बालक ने कोकून को थोड़ा सा ढीला किया और तितली वहाँ से निकली, किंतु उड़ न सकी। उड़ने की कोशिश की, जमीन पर गिर गई और वह घायल हो गई। अध्यापक महोदय ने, प्रोफेसर ने जब प्रवेश किया तब उन्हें देखते हैं कि एक तितली घायल पड़ी है, मृत्यु के समीप है। विद्यार्थियों से पूछा, क्या किसी विद्यार्थी ने तितली को कोकून से निकालने में सहायता की थी?
एक विद्यार्थी ने अपना अपराध स्वीकार किया, गुरुजी मैं इसे तड़पती नहीं देख सका, इसलिए मैंने सहायता की, तुमने दया नहीं की, इसके प्रति अदया का भाव कर दिया। यदि ये संघर्ष करके निकलती तो जैसे उनतालीस तितलियाँ कक्ष में उड़ रही हैं, यह भी उड़ रही होती। क्यों निकलते समय जब पंखों पर जोर लगता, वह संघर्ष का सामना करती तो पंखों में बल आता और उड़ जाती। इसने संघर्ष का सामना नहीं किया, कोकुन खुल गया, पंख कमजोर रहे, उड़ने में असमर्थ है, मृत्यु के समीप है। इसी तरह हम किसी व्यक्ति को जीवन जीने की राह तो बताते हैं, किंतु उसके जीवन में संघर्ष न आए, प्रतिकूलता न आए, ऐसा प्रयास करते हैं। वे माता-पिता, वे अभिभावक, वे संरक्षक, वे गुरुजन, वे उसके जीवन में यूँ कहें कि भावी घटनाओं को आमंत्रण दे रहे हैं और ये भी तय कर रहे हैं कि वे भविष्य में घटनाओं से निकल न पाएंगे, अपने जीवन में आगे न बढ़ पाएंगे। इसलिए माता-पिताओं का भी कर्तव्य है कि अपने बच्चों को अपने घर में लगे हुए गमले का पौधा न बनाएं, उसे जंगल का झाड़ बनाएं, जिसे कोई तूफान नहीं उखाड़ सकता। गर्मी, सर्दी, वर्षा सब सहन करता है, फिर भी अपने अस्तित्व को बना करके रखता है। ऐसे ही हम और आप यदि अपने अस्तित्व को बना करके रखेंगे तो चुनौतियों को स्वीकार करो। चुनौतियों को स्वीकार करने से अस्तित्व और दृढ़ीभूत होता है, सुस्थिर होता है, चिरकाल तक जीवित रहता है। जो चुनौतियों से डरकर भागता है, प्रतिकूलताओं का सामना नहीं करना चाहता, वह आगे नहीं बढ़ पाता, उसका मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। हम आपसे एक बात पूछें, आपके 24 तीर्थंकर हैं, वर्तमान कालीन तीर्थंकर, ऋषभदेव से लेकर के भगवान महावीर स्वामी पर्यंत। ये बताइए कि ऋषभदेव से लेकर के महावीर स्वामी पर्यंत जब 24 तीर्थंकर हैं, आप कहते हैं समान हैं। जब तीर्थंकर अवस्था में थे तब अनंत चतुष्टय के पास था, सिद्ध बन गए तो सभी समान हो गए। फिर भगवान पार्श्वनाथ की मूर्ति सबसे ज़्यादा मंदिरों में विराजमान क्यों है? प्राय करके कोई मंदिर ऐसा खोजना मुश्किल है जिसमें भगवान पार्श्वनाथ की मूर्ति विराजमान न हो। भारतवर्ष में जितने मंदिर हैं उनमें प्राय करके हर मंदिर में भगवान पार्श्वनाथ की मूर्ति एक नहीं, किसी किसी मंदिर में तो दो, चार, छः, आठ, दस, बीस, तीस, पचास, सौ भी हो सकती हैं, किंतु इतनी तादाद में मूर्तियां अन्य तीर्थंकरों की नहीं मिलती। क्यों? 24 तीर्थंकरों में श्री भगवान पार्श्वनाथ स्वामी एक ऐसे तीर्थंकर हुए जिन्होंने मुनि अवस्था में घोर उपसर्ग को सहन किया और केवल ज्ञान को प्राप्त कर लिया। अन्य तीर्थंकरों ने इतना उपसर्ग सहन नहीं किया। उपसर्ग भगवान महावीर स्वामी ने भी सहन किया, भगवान सुपार्श्वनाथ स्वामी ने सहन किया, किंतु फिर भी जितना घोर उपसर्ग भगवान पार्श्वनाथ स्वामी ने सहन किया उतना किसी ने सहन नहीं किया। इस काल में, अवसर्पणी काल में। चौबीस कामदेव होते हैं आपके जैन दर्शन के अनुसार। चौबीस कामदेव में भगवान बाहुबली की मूर्तियां ही सर्वत्र क्यों प्राप्त होती हैं, अन्य कामदेवों की मूर्तियां क्यों नहीं दिखाई देती? भगवान बाहुबली भगवान बनने के पहले जब राज अवस्था में थे, वह मदनेश बाहुबली जिसने चक्रवर्ती को जीत लिया था, अपने मान मर्यादा की रक्षा के लिए, कर्तव्य का पालन करने के लिए, धर्म का पालन करने के लिए अपनी शरणागत आई शत्रु को शरण दी थी, उसे बचाने के लिए भरत से भी युद्ध करना पड़ा, भाई से तो युद्ध किया, किंतु युद्ध में तीनों युद्धों में अपने बड़े भाई को जीत करके भी उन्होंने उनके छह खंड के राज्य को लिया नहीं। यद्यपि युद्ध के पहले ये शर्तें तय हो गई थीं कि तीन में से दो युद्ध में जो कोई भी जीत जाएगा विजयी माना जाएगा, वही चक्रवर्ती घोषित किया जाएगा, किंतु बाहुबली तीन के तीन युद्ध जीत गए। उसके उपरांत भी बाहुबली ने अपने भाई भरत को दोनों के मध्य रखे हुए सिंहासन पर विराजित कर दिया और स्वयं दीक्षा के लिए चले गए। सब कुछ प्राप्त करके भी सब कुछ छोड़ दिया। वे चाहते तो राज्य का वैभव भोग सकते थे, सम्राट बन के रह सकते थे, क्योंकि उस समय शर्त के अनुसार भरत हार चुके थे तो चक्रवर्ती वे नहीं रहे। किंतु बाहुबली ने त्याग करके दीक्षा ले ली और पुनः एक वर्ष तक खड़े होकर के तपस्या की, प्रतिकूलताओं का सामना किया, आहार नहीं किया, साधना में संलग्न रहे। इतनी साधना की उनके शरीर पर वेलें चढ़ गईं, सांप और विक्षु चढ़ने लगे, बामी बना ली, किंतु वे अपनी साधना से डिगे नहीं। इस प्रकार की साधना चौबीस कामदेवों में से किसी कामदेव ने नहीं की। इसीलिए भगवान बाहुबली का आज भी सर्वत्र जो प्रभाव देखने में आता है, प्रथम कामदेव हुए उतना प्रभाव अन्य किसी कामदेव का देखने में नहीं आता। हाँ, नौ बलभद्र में से आठवें बलभद्र रामचंद्र जी हुए। जैन दर्शन के अनुसार नौ बलभद्र मानते हैं। ये आठवें बलभद्र श्री रामचंद्र जी को ही जैन दर्शन इतनी महत्ता, इतनी पूजा क्यों करता है? अन्य भी तो सात बलभद्र थे, किंतु रामचंद्र जी ने अपने जीवन में जिस संघर्ष का सामना किया, सत्य को नहीं छोड़ा, न्याय को नहीं छोड़ा, मान मर्यादा को नहीं छोड़ा, कर्तव्य के प्रति निष्ठा को नहीं छोड़ा, अपने पिताजी के संकेतानुसार राज्य जब भरत को प्राप्त हुआ तब वे वन के लिए शहर चले जाते हैं और उन्हें जिन्हें राज मिलना था अंतर्मुहूर्त के बाद, मुहूर्त प्रमाण काल के बाद राज मिलना था, उसी घड़ी में राज न मिलकर के वनवास मिल गया। किंतु उन्होंने कोई द्वंद्व तो नहीं किया कि राज की घोषणा करने के उपरांत मुझे वनवास क्यों दिया जा रहा है। उन्होंने एक आदर्श उपस्थित किया, इसलिए मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए, वे आदर्श पुरुष कहलाए। इसलिए आज पूरा संसार प्राय करके हिंदू परंपरा, जैन परंपरा, बौद्ध परंपरा सर्वाधिक उन व्यक्तित्व की उपासक है, पूजा करने वाली है, वंदना और अर्चना करने वाली है। सतियां तो बहुत ही, किंतु सती सीता का नाम ही सर्वोपरि क्यों रखा जाता है? जिन प्रतिकूलताओं में उन्होंने अपने शील को रक्षित किया, जिन प्रतिकूलताओं में उन्होंने अग्नि परीक्षा दी, जिन प्रतिकूलताओं में रह करके भी वे धर्म से चलायमान नहीं हुई, इसलिए उन प्रतिकूलताओं के बीच में रह करके भी उन्होंने वो आदर्श प्रस्तुत किया कि आज अन्य सतियों में उन्हें श्रेष्ठ माना जाता। क्या उस काल में और सतियां नहीं थीं? सतियां थीं। सती होना एक अलग बात है, किंतु प्रतिकूलता में धैर्य धारण करना दूसरी बात है। तो जिस व्यक्ति ने भी प्रतिकूलता का सामना क्षमता से किया है, जिस व्यक्ति ने भी संघर्ष का सामना क्षमता से किया है, जिस व्यक्ति ने भी चुनौतियों को स्वीकार किया है, किंतु हट कर के मुकाबला नहीं किया, डट कर के मुकाबला किया, वो व्यक्ति इतिहास बनाने वाले हो गए। इसीलिए आपसे अभी कहा था, इतिहास बनाने वाले व्यक्ति कभी इम्तहान देने से डरते नहीं। हम तो बस आपसे इतना कहना चाहते हैं, आप अपने बच्चों को यदि योग्य पुरुष बनाना चाहते हैं तो प्रतिकूलताओं के बीच में रखो। प्रतिकूलताओं के बीच में रख करके ही वे कुछ बन पाएंगे, अनुकूलता के बीच में रख करके कुछ नहीं बन पाएंगे। चिंता न करो तुम दुखों की, ये यूं ही कटते जाते हैं। फूल सदा कांटों में खिलते सेजों पर मुड़ जाते हैं। किसी भी फूल को खिलाने के लिए उस फूल के लिए फूलों की सेज नहीं बनाई जाती। फूल कहीं फूलों की सेज पर नहीं पलता है। फूल कांटों के बीच में रह करके भी खिलता है, मुस्कराता है, अपना सौरभ लुटाता है, अपना पराग देता है, गंध देता है और सबके मन को मोह लेता है। वह पीड़ा को क्षमता से सहन कर लेता है। समाज में, संस्थान में, संघ में, घर में, परिवार में, कहीं भी जो व्यक्ति क्षमता से सहन करना जानता है, वह व्यक्ति निस्संदेह सम्मानीय, अभिवंदनीय और आदर्श बन जाता है। लोग कहते हैं कांटा पुष्प की संगति करने के बावजूद भी कांटे में कोई कोमलता नहीं आई। अरे नकारात्मक क्यों सोचते हो? या सोचना ही है तो इस सकारात्मक सोचो कि कांटे के साथ रहते हुए पुष्प के अंदर चुभने की कला नहीं आई। उसने कांटे के साथ रह करके भी अपनी गंध को, गंध को नष्ट नहीं कर दिया।
ऐसे ही जो कांटे के बीच में रह करके वह पुष्प मुस्कराता रहा, वह रोया नहीं, आंसू नहीं बहाए, वह कांटे की चुभन को सहन करके भी दूसरों के लिए अपना सौरभ लुटाता रहा और डाली से अलग होने के उपरांत भी उसमें सुई और धागे से छेद करके जब उसको माला में प्रयोया गया, तब लोगों ने उसे कंठ में धारण कर लिया। उस पुष्प को लोगों ने अपने मस्तक से लगाया, उस पुष्प को लोगों ने परमात्मा के चरणों में चढ़ाया, उस पुष्प को लोगों ने जो आदर दिया है, शायद उतना आदर तो फल को भी नहीं मिला, उतना आदर फल को भी नहीं मिला जो फल सूर्य के ताप को सहन करता है, जो फल प्रकृति की सभी प्रतिकूलताओं को सहन करता है, जो फल अपने रस को संचय करके स्वयं भोग नहीं करता, दूसरों के लिए लुटाता है, शायद इसीलिए फल सम्मान में दिया और लिया जाता है। शायद इसीलिए फल इतना मिठास से युक्त होता है कि शायद फल जैसी मिठास संसार के और किसी पदार्थ में प्राप्त नहीं होती। जितनी भी मिठास तैयार की जाती है, चाहे शक्कर बनाओ, गुड़ बनाओ, बूरा बनाओ, कुछ बनाओ, चाहे जो भी है, आप देख लेना, वह सब मिठास कहीं से निकल के आती है तो फल से निकल के आती है। फलों से कहीं खारापन नहीं निकलता, खारापन पानी से आता है, वह खारापन पानी में आ जाता है, किंतु फलों में खारापन नहीं, फलों में मिठास होती है। हाँ, स्वभाव से प्रकृति के अनुसार कुछ फलों में चाहे भले ही कड़वापन आ जाए, चरपरापन आ जाए, कसालापन आ जाए, खट्टापन आ जाए, किंतु खारापन नहीं आता। इसलिए क्योंकि जो फल उस प्रतिकूलता को सहन करते हैं, उन फलों में रस भी होता है, किंतु कोई भी वृक्ष अपने रस का, अपने फल का उपभोग नहीं करते। महानुभाव, जीवन में यदि आगे बढ़ना है तो बढ़ो, इंतजार मत करो कि समय अनुकूल आएगा। आप चुनौतियों को स्वीकार करके इत्मीनान से बैठे हो, नहीं, आगे बढ़ो। रास्ते में बाधा थी, हैं, रहेंगी, कोई भी समय ऐसा नहीं है जब आपके अनुकूल हो जाए। अनुकूल तो हमें बनाना पड़ता है। चौथे काल में भी प्रतिकूलता थी, तृतीय काल में भी प्रतिकूलता थी, आज पंचम काल में भी प्रतिकूलता है। सिद्धांत कहाँ बदल गए? सूर्य का उदय पहले भी पूर्व से होता था, आज भी होता है। दिन रात में चौबीस घंटे पहले भी होते थे, आज भी होते हैं। क्या बदला है? पहले भी माता पिता के माध्यम से संतान की उत्पत्ति होती थी, आज भी होती है। पहले भी यही व्यवस्था थी, आज भी व्यवस्था है। हम टाल देते हैं, समय खराब आ रहा है, हम अपने आप को खराब न करें। अपने आप को हम खराब करते हैं तब दूसरों को दोष देना शुरू कर देते हैं, समय खराब है। यदि हम आज भी अपने आप को जितना अच्छा बना सकते हैं बनाने की कोशिश करो, तुम्हें कौन रोकता है? तुम यदि मुस्कुराते हो तो कोई तुम्हें मना करता है क्या? यदि तुम आनंद में रहती हो तो कोई मना करता है क्या? यदि तुम आंख बंद करके बैठे हो, हाथ जोड़ के बैठे हो, संसार के प्रत्येक प्राणी के प्रति सुख शांति की भावना भा रही हो, तुम्हें कौन मना करने वाला है? और तुम बैठ करके किसी की बुरी की भावना भी भा सकते हो। महानुभाव, आपसे बस इतना ही कहना है कि प्रतिकूलताओं से घबराओ मत। प्रतिकूलता परमात्मा तक पहुंचने की पगडंडी है। यदि उस प्रतिकूलता में हमने समता भाव रखा तो। संघर्ष में जीवन का अंत हर्ष में होता है। यदि संघर्ष हमने सत्य के लिए किया है तो, यदि हमने संघर्ष मान मर्यादा की रक्षा के लिए किया है तो, यदि हमने संघर्ष संस्कृति की रक्षा के लिए किया है तो। महानुभाव, आप आगे बढ़ें, संघर्ष से घबराएं नहीं। यह तो बस एक छोटी सी परीक्षा मान करके आगे बढ़ जाएं। अभी तो आपके जीवन में और कई बड़ी बड़ी परीक्षाएं आने वाली हैं। ये मान के चलें तो हाफ ईयरली भी नहीं माने ऐसे तो मंथली भी एग्जाम नहीं है, वीकली एग्जाम ये तुम्हारी छोटी सी प्रतिकूलता, तुम्हें तो अभी बहुत बड़ी बड़ी परीक्षाएं देनी है। अभी से क्यों घबरा गए? तुम्हें और आगे बढ़ना है, बहुत आगे बढ़ना है, बहुत आगे बढ़ना है। जैसे सोना शुद्ध होता है तो सोलह ताप तपता है तब शुद्ध होता है। यदि पहले ताप में ही डर जाए तो सोना सोलह ताप की शुद्धि को प्राप्त न कर पाए। उपस्थित आप सभी पुण्यात्मा महानुभाव, बस प्रतिकूलताओं में धैर्य धारण करें, प्रतिकूलता को अनुकूल मान करके ही चलें और सत्य, न्याय, मर्यादा, संस्कृति, सभ्यता, शिष्टाचार, विनयाचार इत्यादि गुणों का कभी उल्लंघन मत करें। तब निस्संदेह आपके जीवन में सुख और शांति के पुष्प अपने आप खिलने लगेंगे और आपका गंतव्य, आपकी मंजिल, आपका उद्देश्य आपको स्वयं ही प्राप्त हो जाएगा। आपको ऐसा लगेगा कि मेरी मंजिल स्वयं सरक करके मेरे पास आ गई। आप सभी अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में समर्थ हों। हम आपके प्रति अच्छी भावना भाते हैं और इन्हीं सद्भावनाओं के साथ अपनी शब्द श्रृंखला को यहाँ पर विराम देते हैं। जय बोलिए श्री शांतिनाथ भगवान की, परम पूज्य आचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद जी महाराज की, अहिंसामय विश्व धर्म की।